साथियों मैं मन की बात के स्रोताओं से भी आगर करूँगा कि हम अपने संकल्पों को फिर से दोराए पानी की एक-एक बुन्द बचाने के लिए हम जो भी कुछ कर सकते हैं वो हमें जरूर करना चाहिए इसके अलावा पानी की recycling पर भी हमें उतना ही जोर देते रहना है घर में इस्तिमाल किया हो जो पानी गमलों में काम आ सकता है gardening में काम आ सकता है वो जरूर दोबारा इस्तिमाल किया जाना चाहिए थोड़े से प्रयास से आप अपने घर में ऐसी व्यवस्थाइं बना सकते हैं रहिमदाज जी सद्यों पहले कुछ मकसद से ही कहकर गए है कि रहिमन पानी राखिये बिन पानी सबसुन और पानी बचाने के इस काम में मुझे बच्चों से भावत उमीद है सवस्थता को जैसे हमारे बच्चों ने अंदोरन बनाया वैसे ही वो वाटर वारियर बनकर पानी बचाने में मदद कर सकते हैं साथियों, हमारे देश में जल सवरक्षन, जल स्तोतों की सुरक्षा, सद्यों से समाज के स्वभाव का हिस्स्ता रहा है मुझे खुशी है कि देश में बहुत से लोगों ने वाटर कंजर्वेशन को लाइप मिशन ही बना दिया है जैसे चैन्ने की एक साती है अरुन क्रश्नमूर्ती जी अरुन जी अपने इलाके में तालाबों और जीलों को साब करने का अभियान चला रहे हैं उन्होंने एक सो पचास से जादा तालाबों जीलों की साब सफाई की जिम्मेदारी उठाई और उसे सभलता के साथ पूरा किया इसी तरह महाराष्टर के एक साथ ही रोहन काले है रोहन पैसे से एक HR प्रोफेशनल है वो महाराष्टर के सेंक्डो स्टेपवेल्स यानि सीडी वाले पुराने कुवां के सरवक्षन की मुहीम चला रहे हैं इन में से कई कुईते सेंक्डो साल पुराने होते हैं और हमारी विरासत का हिस्सा होते हैं सिगंदराबाद में बंसिलाल पेट कुवां एक ऐसा ही स्टेपवेल है बरसों की उपिक्षा की कारण इस स्टेपवेल मिट्टी और कचरे से ढंग गया था लेकिर अब वहां इस स्टेपवेल को पुनरजीवित करने का अभियान जन भागिदर्शे शुरू हुआ है साथियो मैं तो उस राज्य से आता हूँ जहां पानी की हमेशा बहुत कमी रही है गुजरात में इन स्टेपवेल्स को बाव कहते हैं गुजरात जैसे राज्य में भाव की बड़ी भूमी का रही है इन कुओं या बावडियों के सवरक्षन के लिए जल्मंदिर योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निवाई पुरे गुजरात में अनेकों बावडियों को पुनरजीवित किया गया इससे इन इलाकों में वाटर लिवल को बढ़ाने में भी काफी मदद मिली है ऐसे ही अभ्यान आप भी स्थानी स्थर पर चला सकते हैं चेक्डम बनाने हो, रेन वोटर हार्वेस्टिंग हो इसमें इंडिविजल प्रयास भी एहम है और कलेक्टिव एफर्ट भी जरूरी है जैसे आज़ादी के अमरुत महसों में हमारे देश की हर जिले में कम से कम 75 अमरुत सरोवर बनाए जा सकते हैं कुछ पुराने सरोवरों को सुधारा जा सकते हैं कुछ नए सरोवर बनाए जा सकते हैं मुझे विश्वास है आप इस दिशा में कुछ न कुछ प्रयास जरूर करेंगे